आप सभी लोगों ने सुन लिया होगा कि 2019-20 के लिए गांधी शांति पुरस्कार दिए जा गए दिए गए हैं एक तरह से। और याद रखिए, इस तरह के जो भी टॉपिक रहते हैं, इनसे पुरस्कारों से आपके एक दो क्वेश्चंस हर परीक्षा में पूछे जाते हैं, फिर चाहे आपका UPSC हो या कोई स्टेट PCS हो या फिर आपका वन डे एग्जाम हो कोई, ठीक है। इसीलिए तो कहता हूँ कम से कम आप पाँच से सात साल के क्वेश्चंस पेपर पुराने उठा के देख लिया करिएगा। कम से कम इससे क्या रहता है कि आपको एक सामान्य जानकारी हो जाती है कि कहाँ से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ठीक है, याद रखिए। और एक बात और याद रखिए, आप लोग एक न्यूज़पेपर फॉलो करते रहा करिएगा, कम से कम आपको ध्यान तो बना रहे, आप लोग दुनिया देश दुनिया से जुड़े तो रहें। और याद रखिए, जैसे आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग द हिंदू नहीं पढ़ सकते हैं अगर हिंदी मीडियम से हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कितना लंबा टाइम जाता है उसमें। तो आप लोग देख सकते हैं दृष्टि ias है, ध्येय ias निकालता है, और भी आप लोग कई देखते हैं कि आप लोग इनका द हिंदू का एक तरह से जो भी आर्टिकल रहता है, जो भी न्यूज़ रहता है, उसका हिंदी हिंदी में अनुवाद करके आप लोगों तक भेजता भी है। तो इनकी मेन साइट पर भी आप लोग जाकर देख सकते हैं, आराम से वो लोग दे देते हैं आपको, ठीक है। तो आप लोग देखेंगे कि बांग्लादेश के राष्ट्रपति राष्ट्रपिता, माफ करिए, बांग्लादेश के राष्ट्रपिता Bangabandhu शेख मुजीबुर रहमान और ओमान के दिवंगत सुल्तान काबूस बिन सईद अल सैद को क्रमशः वर्ष 2020 और 2019 के लिए गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। यानी कि आप कह सकते हैं कि जो राष्ट्रपिता हैं बांग्लादेश के Bangabandhu शेख मुजीबुर रहमान को, इन्हें 2020 के लिए, और जो आपके सुल्तान काबूस बिन सईद अल सैद हैं जो ओमान के, इन्हें 2019 के लिए गांधी शांति पुरस्कार दिया गया है। अगर गांधी शांति पुरस्कार के बारे में अगर आपसे पूछे इसके बारे में, तो याद रखना है कि इस वार्षिक पुरस्कार को भारत सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में गांधी महात्मा गांधी की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में अहिंसा के माध्यम से सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक परिवर्तन लाने वाले लोगों की पहचान करने हेतु स्थापित किया गया था। आप सभी लोगों को मालूम होगा कि गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था। इनकी डेथ या इनकी कह सकते हैं आप लोग इनकी हत्या की गई थी 30 जनवरी 1948 को। और आप समझिए कि गांधी एक भली बोले एक तरह से आप कह सकते हैं अहिंसा के रास्ते पर चले हैं, लेकिन आज़ादी में, भारत की आज़ादी में आप देख सकते हैं उनका भी एक अच्छा योगदान रहा है। और हमारा छोड़िए, भारत का छोड़िए, दुनिया उनके सिद्धांतों को मानती भी है, ठीक है। तो पहली बार उन्नीस सौ पंचानवे में ये दिया गया था, ठीक है। और इसमें एक करोड़ रुपए नगद राशि, एक पट्टिका और एक प्रशस्ति पत्र और एक उत्कृष्ट पारंपरिक हस्तकला हथकरघा उत्पाद शामिल होता है। तो आप देख सकते हैं कि एक करोड़ की राशि मिलेगी, एक पट्टिका मिलेगी और एक प्रशस्ति पत्र मिलेगा और एक उत्कृष्ट पारंपरिक हस्तकला यानी कि हथकरघा उत्पाद शामिल होगा। और आप भी अगर काम करते हैं तो आप लोगों को भी मिल सकता है, ठीक है। यह पुरस्कार किसी व्यक्ति, संघ या संस्थान अथवा संगठन को भी दिया जा सकता है।
और इस पुरस्कार को दो व्यक्तियों, संस्थानों के बीच विभाजित भी किया जा सकता है। यदि चयनकर्ता यह मानते हैं कि ये दोनों समान रूप से पुरस्कार के योग्य हैं तो दो लोगों को भी ये पुरस्कार दिया जा सकता है। या राष्ट्रीयता, पंथ, नस्ल या लिंग आदि के आधार पर भेदभाव किए बिना सभी को प्रदान किया जा सकता है। और आप समझिए कि देश में कितना भी नाथूराम गोडसे को लोग पूछते रहें, लेकिन अभी भी आप देखते होंगे कि हमारे प्रधानमंत्री साहब इनके एक तरह से जहां इनका कब्र है वहां जाके माथा टेकते हैं। ठीक है, चयन समिति की बात करें तो विजेताओं का चयन करने वाली समिति में प्रधानमंत्री, देश का मुख्य न्यायाधीश और लोकसभा में सबसे बड़े विपक्षी दल का नेता और लोकसभा अध्यक्ष तथा सुलभ इंटरनेशनल का संस्थापक शामिल होता है। इसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। तो जो लोग चयन करते हैं उस समितियों में ये सभी लोग शामिल रहते हैं। इन दो लोगों को दिया गया है, इनके बारे में भी आप लोग याद रख सकते हैं। पहले तो है आपके शेख मुजीबुर रहमान, और उन्हें आप लोग Bangabandhu के नाम से भी आप लोग जानते हैं, और वे बांग्लादेश के जतिर पिता या फिर अर्थात राष्ट्रपिता के रूप में भी जानते हैं। आप लोग देख लीजिए, यह है आपका बांग्लादेश, हमारा पड़ोसी है। और आप सभी को मालूम होगा कि 16 दिसंबर उन्नीस सौ इकतालीस, उन्नीस सौ इकहत्तर में ये पाकिस्तान से अलग करके एक नया देश बना था। इंदिरा गांधी के समय की बात की जा रही है। यहाँ की अगर मुद्रा आपसे पूछे करेंसी तो टका है, और इसकी अगर आपसे राजधानी की बात की जाए तो आप लोगों को देखने को मिलेगा इसकी राजधानी है ढाका। ठीक है, ये है आपकी। और अगर आपसे पूछे कि भारत के कितने राज्यों की सीमा बांग्लादेश से लगती है तो पश्चिम बंगाल हो गया, असम हो गया, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। ठीक है, और आप लोगों को मालूम ये भी होना चाहिए कि त्रिपुरा को तीन तरफ से आपका बांग्लादेश घेरे हुए है। ठीक है, और अंत इसकी अगर अन्य देशों से सीमा की बात करें तो भारत से भी इसकी सीमा लगती है और म्यांमार से, बर्मा से भी इसकी सीमा लगती है। ठीक है, याद रखिए। आगे आपका शेख मुजीबुर रहमान का जन्म अविभाजित भारत के गोपालगंज जिले के तुंगीपारा गांव, अब बांग्लादेश में जो पड़ता है, यहाँ 17 मार्च 1920 को हुआ था। और उनकी उनका निधन की बात करें तो 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को, 1975 को, 15 अगस्त 1975 को ढाका बांग्लादेश में हुआ था। आप सभी लोगों को मालूम भी होगा कि ये पाकिस्तान का क्षेत्र हो या फिर बांग्लादेश का क्षेत्र हो, 1947 तक ये सभी एक हुआ करते थे। ठीक है, याद रखिए। और वर्ष 2020 यानी कि 2020 में Bangabandhu शेख मुजीबुर रहमान की जन्म शताब्दी मनाई गई थी। और वह एक बंगाली नेता थे जो बांग्लादेश के पहले प्रधानमंत्री यानी कि 1972 से 75 तक बने रहे और वर्ष 1975 में वहां के राष्ट्रपति भी बने थे। उन्होंने अपने औपचारिक राजनीतिक जीवन की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ उनचास में आवामी लीग के सह संस्थापक के रूप में की थी। उन्होंने पूर्वी पाकिस्तान और बांग्लादेश के लिए राजनीतिक स्वायत्तता की वकालत भी की थी और यही हिस्सा आगे चलकर आप देखते हैं बांग्लादेश के रूप में अस्तित्व में आया। उन्हें गांधी शांति पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है क्योंकि उन्होंने अहिंसक और अन्य गांधीवादी तरीकों के माध्यम से सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक परिवर्तन लाने में उत्कृष्ट योगदान दिया था। वे मानव अधिकारों और स्वतंत्रता के पक्षधर थे और न केवल बांग्लादेश के लोगों बल्कि भारतीय भारतीयों के लिए भी वे एक नायक के रूप में रहे हैं। शेख मुजीबुर रहमान की विरासत और प्रेरणा ने दोनों देशों के संबंधों को अधिक व्यापक और गहन बनाया और उनके द्वारा दिखाए गए मार्ग की वजह से पिछले एक दशक में दोनों देशों ने साझेदारी, प्रगति और समृद्धि की मजबूत नींव भी रखी है। तो याद रखिए, ये बांग्लादेश के जो आपके Bangabandhu या शेख मुजीबुर रहमान थे, इन्हें आपका 2020 का गांधी शांति पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, दूसरे आपके जिन्हें 2019 का दिया गया है, काबूस बिन सईद अल सैद। वे अरब जगत के सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले शासक रहे हैं। उन्होंने लगभग आप देखेंगे आधी शताब्दी तक ओमान पर शासन किया। एक बार आप लोग मैप्स में ओमान को भी देख लीजिए। ये हमारा प्यारा भारत है, यहाँ से आप जाएंगे तो अरब सागर और ये है आपका ओमान। ओमान की अगर आप बात करें तो ओमान को आप देखेंगे 1650 में पुर्तगालों से आज़ादी मिली थी। और यहाँ की राजधानी की अगर बात करें तो मस्कट है और यहाँ की करेंसी की बात करें तो रियाल है। ठीक है, पड़ोसी देशों की बात करें तो आप देखेंगे इसमें यमन हो गया और सऊदी अरब हो गया, संयुक्त अरब अमीरात हो गया। यहीं आपको ओमान की खाड़ी देखने को मिलेगी, ये बंगाल की खाड़ी। ठीक है, या माफ करिए बंगाल की नहीं, अरब सागर, बंगाल की खाड़ी यहाँ है। ठीक है, और वर्ष 1970 में उन्होंने अंग्रेजों की मदद से ओमान में तख्तापलट किया और 29 वर्ष की उम्र में वे ओमान के सुल्तान बने। वे एक दूरदर्शी नेता थे और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों के समाधान में संयम और मध्यस्थता की नींव ने उन्हें दुनिया भर में प्रशंसा और सम्मान दिलाया। उन्हें भारत, आप देखेंगे, उन्हें भारत ओमान के बीच विशेष संबंधों का वास्तुकार भी माना जाता है। उन्होंने भारत में अध्ययन किया था और सदैव भारत के साथ विशेष संबंध बनाए रखने पर जोर भी दिया था। गांधी शांति पुरस्कार 2019 भारत और ओमान के बीच संबंधों को मजबूत करने और खाड़ी क्षेत्रों में शांति को बढ़ावा देने के लिए उनके प्रयासों को मान्यता देता है। तो इन दोनों नामों को आप लोग याद रख सकते हैं, 2019 और 2020 के दिए गए हैं। एक सामान्य जानकारी गांधी गांधी शांति पुरस्कार के बारे में भी रखिए कि किन क्षेत्रों में दिया जाता है, कितने लोगों को दिया जा सकता है और किन किन संस्थानों को दिया जा सकता है, संघ को दिया जा सकता है, लोगों को भी दिया जा सकता है उनके काम के लिए। ठीक है, इन्हीं से हो सकता है आपको क्वेश्चंस अगर पूछे तो आराम से आप लोग सॉल्व कर लेंगे। ठीक है।